जी बिसमल्लाहुर्मादुर्रहीम अच्छा देखें पहले एक्सराइज कर लेते हैं हम ठीक है यह आपके सामने अब आपको स्क्रीम नदर आ रही होगी यह है यह है आपने वही इग् करना का आना चाहिए यह आप लोगोने मुझे बताना है जी अलम दोरोसा क्या आना चाहिए तो ठीके और फिल मदरसा ती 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 और अल बै ती ती अल गुर्फए और अल्हमा मू फिल हम्मा मी फिलमत्वा की अल्मक्ता बू चेके और इस तरीके से अल्लमक्ता बी चेके ना अल्लकुरसी ये पिर यही के असरीर माशालला यहाप लोग कर लेंगे आए नश्यार्ट नंबर टू जहीर भाई और नमबर स्टरियां काशव भाई ठीक है जी स्टाट नंबर वन सेंटेंस इंड़ और खोड़ अबक्र करना इंग अपके साथ उन्जाट करूंगा चाला ठीक करना जी जी साथ अत्वा लेव फिल जा मियाती and the student in the university university the student is in the university is in the university जी साथ जी number two the man is in the mosque mashallah next number three the pen is the pen on the table on the desk the pen is on the desk number five number five number six i know where is the page the page is in in the on the book wrong it is on the book तर्जुमे में बहुत हित्यात करिएगा आप यकिन करें अब अब अन्दाले कर रहे होंगे के अगर हमने जरसी तर्जुमे में कोई मसला किया तो कौन से माइने कहां के कहां हो जाएंगे अजिके ना हलाके यकिन करें मफूम सही बन रहा होगा मफूम तो सही बन रहा है जारी बात है लेकिन एक्जेश तर्जुमा वो नहीं है और यह बातें आगे बढ़कर बड़ी खतरना को जाती है तो इसी लिए विए वेरी केफूल इंट्राइशन तो यह दपेज तो इसाट गए जारी वह बेखाव वह बना उसका जवाब क्या है अल्वरकु अल्यल्मक्तबी आना लेकिन यहां पर क्लिक्वा है इटेज ओन्देशन उन्देशन तर्जुमा उसके वहां तर्जुमा उसके शाब से करना है ठीके ना माशा-ल्लश प्लीज ते तर्जुमे आइनल मुदर्रीशू, वेर इस देटीचर, हुवा मिनल फसली, नहीं अलद, दुबारा पढ़िये, आइनल मुदर्रीशू, टीके, वेर इस देटीचर, हुवा फिल फसली, अब आपने सही पढ़ा, आपने पेदे मिनल पढ़ा था पता है, आपने इसमें एक और लफ्स का इजाफा किया है, पता है, मैंने, जी आपने, वेर फिल फसली, इस देटीचर, रूम का, सोरी, क्लास, जस्ट क्लास, अब आपनों को जानबूश के टोक रहा हूँ, बार बार टोकूंगा, इंशालला, ताके तर्जुमे की एहमियत वाज़ हो आपनों के उपर, नो सर, ये बहुत अच्छा है कि हमें, फॉरन ही फिर वो आदत पढ़ जाएगी, अगर आपने गलत, जी, और फिर दब आप कुरान मेरी खोलेंगे, और आप गलत तर्जुमे करेंगे, पिर आल्ला माफ फरमाएं, सोचें आप, जी सर, क्लास, और क्लास मिरहाँ पदे हैं, जी नम्हाँ ना वाज इस पर्डिकूलर्ली आ टॉइलेट, ठीके, जी, नम्र नाइन, श्यम्स वालकमारू फिस समाई, माशल्ला, अश्मड़ आप न वून इन इस्काय, आर इन दसकाय, माशल्ला, आर इन दसकाय, अर इन असकाय, बुकर जी, जी, जी इस माँवा इस तसलाइस का जी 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 पिलकुल माशालला नमबर टैन मैं पढ़ लेता हूं मन फिल फस्ट क्या मतलब होगा हुआ हूँ इस जी आप लोगो समझ में आ गया है ठीक है और अपते ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं एक एने डिक कंसिदर फॉल्विंग मुहमदुन आमिनतु खालिदुन जैनबु हामिदुन फातिमतु ये मैं आप लोग पढ़ चुके हैं आगे चलते हैं ये भी आप लोग पढ़ चुके हैं देखें अल्मस्जिदु इल्लमस्जिदी मिनाइना अन्ता अना मिनाल्याबानी वमिन आइना अम्मार हुआ मिना सीनी याबान इस जापैन सीन इस चाइना ठीक है तो यह आप लोग खुद पढ़िएगा कन्वडिशन जो है ठीक है ना तो यह आप लोग खुद पढ़ ली जाएगा इंशाल्ला सीन सीन मिनस सीन इस चाइन सीन चाइन को बोलते हैं ने इसको पड़िये गाहँ तो पड़ाट ओकर जी बोले बोले पीच पीजप जाहिए गाँ भाफे रहे हैं कि कुछ पड़िये गाँ यह वाला जी सार इस लोगी स्वर्वर करें साह यय जो N STAR आ रहा है जहाबा और ये गया मैं आपको इसके मतलब बतात हों सिर्फ बागी हो कुछ नहीं बताऊएंगा फिर लाख ही यह लेंट क्या मतलब ऑजिो आ हृँ का मतलब है ही लेफ्ट ठीक है और जहाब का मतलब है ही वेंट एक सेक्ड आगे हैं जी मैं आप लोगों से माज़द खाहूं कि उत्रों से मिकान में किनेक्शन देश हुआ था जी देखें एक है खराजा और एक है जहाबा मैं इसका सिर्फ आप लोगों को मतलब बता रहा हूं आगे कुछ नहीं बता हूंगा ठीक है खराजा का मतलब होता है ही लेफ्ट और जहाबा का मतलब होता है ही वेंट जहाबा ही वेंट खराजा ही लेफ्ट ठीक है और मैं क्यों नहीं बता रहा जी मैं क्यों निकल गया और चला गिया और जब निकल गिया और जहाबा वो चला गिया बस आप यह जहें में रखेगा इसको मैं जानगुश्या नहीं बता रहा क्यों अभी हम अपना जो अरिजिनल हमाई जो बुक है अला रभीयत वईन एड़ीक हम उसका लेसन शुरू करेंगे उसका लेसन हम दो उसकी हमारात पढ़ेंगे उसके बाद मैं आपको वर्फ पढ़ाऊंगा पास्टेंस प्रेजेंटेंस दोनों तो फिर उसमें याज एगी बात ठीक है जी अब देखें नेक्स पेस्पे आते हम यह अब हमने क्योंकि अगला टॉपिक पढ़ना है आज असल में बात है मुझे आप पढ़ा है मेरे साथ वह पढ़ा है जार प्लस मजरूर यानि के प्रेपोजिशन प्लस नाउन माशल्ला आप लोगों को समझ में आ गया आपने पढ़ लिया आज हमने पढ़ना है नया कंपाउंड नंबर टू आप चाहें तो हैडिंग डाल सकते हैं अपने पास अपनी नो ठीक है जो जैसर एंड ले जैसर ऐन फॉसेशं जी फॉसेसर एंड पॉसेशन यह हमने आज पढ़ना है इसको समझना हैं बहुत ऐहम कॉंसेप्ट है और इसके कुछे रूल जेंगे हमारा कंपाउंड नंबर टू है हम लोग ने टॉटल कितने पंपाउंड पढने और जार का मतलब होता है प्रेपोजिशन मज़रूर जिस नाउन के उपर प्रेपोजिशन आ रहा होता है इसको मज़रूर बोलते है तरह आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूं वर्ड वाली थाकि मैं आपको समझा सकूं इंग्लिश और उर्दू में क्या होता है और अर्बी में क्या होता है पॉजैसर और पॉजैसर और पॉजैसर और पॉजैसर और पॉजैसर आपके ख्याल में क्या होता है पॉजैसर क्या होता है पॉजैसर क्या होता है पॉजैसर क्या होती है पॉजैसर जो मल्कियत हाँ मल्क और पॉसेशर कौन होता है मालिक मालिक यानि कि हम लोग पढ़ने आ रहे हैं मालिक और मल्कियत ठीक है अच्छा उर्दू और इंग्लिश के अंदर इस लगे अर्भी काता अलगे किस हमाले से प्विद्ध के आपके सामने लिखता हूं कि आप लोग मुझे नहीं को जुम्द है अंदर मालिक कौन है अमीद हमिद मौलिक है और और बुक क्या है मल्कियत मल्कियत उसकी ठीक है ना अच्छा उर्दू में क्या बोलेंगे इसको हामित की किताब हामित की किताब ठीक है अच्छा इसी तरीके से अगर मैं कहता हूँ यासिर यासिर पैन कहा है यासिर का का अच्छा उर्दू जबान और हमारी जबान जो है हमारी उर्दू जबान के अंदर जितने भी अलफाद होते हैं न की और का जिस में आ रहा होता है इसके अंदर एक मालिक होता है और एक उसकी मलकियत होती है अच्छा आप लोग मुझे वाब बताईए हामित बुक यासिर स्पेंड हामित की किताब और यासिर का अपनों देखें उर्दू और इंग्लिश में अंदर हो यह रहा है कि मालिक पहले आता है मल्कियत बाद में आती है नोट करें पक्का पहले सोचें तरह जी आपको बताना यह चाहरा हूं अर्बी में उल्टा होगा इसका जैसे गिंटी थी गिंटी को छोड़ दें यहां पर रहें पहले प्लीज इसको अरभी में करना है तो पहले मैं इसकी इंग्लिश बनाऊंगा तो किस तरह बनाऊंगा बुक ऑफ हामिद ऐसे बनेगा पैन ऑफ यासिर ठीक है ना हलाकि हमारी अर्दु जबान में ऐसे नहीं होता मैं आप उसे बता रहूं एक शेप देने के लिए आप तरजुमा जो करेंगे ना वो जैसे यह हामिद्स बुक है ना और यासिर स्पैन है वैसी हामिद की किताब तरजुमा उसका वही होगा लेकिन उल्टा होग यानि के जो ओनर है जो मालिक है वो आएगा आखिर में पहले जो उसकी चीज है ना मल्कियत वह पहले आईगी ड़न होगिया आईए पहले देखते हैं हम इसको इंग्लिश में कहते क्या है और यह किस तरीके से होगा आप लोग सिर्फ एक मरतबह आपको समझ में आज देग है बलके पक्का हो जाएगा और आप लोग भूलेंगे नहीं लाकियों से इसके अंदर हामिद है हामिद इसके अंदर आप लोग चाहें तो लिख लें हामिद है पुजैसर है सब्सक्राइब और इसकी पॉजैशन इसकी है पुजैशन सबसे पहले हमें यह देखना होगा अर्भी जबान में पुजैसर को क्या कहते हैं और पुजैशन को क्या कहते हैं सब्सक्राइब अर्भी जबान के अंदर पहले तो हम देखते हैं पुजैशन अर्भी जबान में कहते हैं पुजैशन को कहते हैं एक ज है मुजाफुन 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 यानि कि ये इजाफा है इसे उर्दू में इजाफा होता है इजाफा ये वो चीजे जो आप में इजाफा हुई है आप पहले अकेले थे अब बुक आ गई आपके पास समझारी है और इजाफा किसकी तरफ हुआ हामिद की तरफ हुआ हामिद को पुजैसर को अगर भी जबान में जी माशा अल्ला मुझाफुन इलाइही मुझाफुन इनकी तरफ इलाइही इजाफा टुवर्ड्स सम्टिंग एडिट टू हमिद तो मालिक को अर्बी जबान में कहते हैं मुझाफुन इलाइही है सब्सक्राइए पुजैसर का तरजिमा मुझाफुन इलाइही है ठीक है पुजैसर का तरजमा मुजाफन इलही है पुजैशन का तरजमा मुजाफन तो यह हो गया आपका कंपाउंट नमबर टू है मुजाफ प्लस मुजाफन इलही मुजाफ इलही अर्भी जभान के अंदर 6 पहले आता है मुजाफन इलही बात में आता है इंग्लिश और अर्दु के अंदर मालिक, यानि कि मुझाफ अलैही पहले आता है और मुझाफ बात में आता है, ठीक है? ये चोटी सी मतलब मोटी मोटी बात है, इसको जहने में रखे हैं, अब इसका तर्जुमा गएंगे, आप लोग ऐसे, आप लोग माशालला दो में शड़ जाइंगे पहले आप लोग न यह जिए पता है जो सामने लिखा वह आपके जी सर्फ तो अजी जी सिद्रा जी से इसको मिटा दू जी से चले अब देखते हैं क्या होता है अब देखें मैं करूगा गया मैं सिर्फ आपको यह बताऊंगा इसकी construction कैसे होती है सबसे पहले यादर किएगा जैसे मैंने आपको बताया कि मुजाफन इलईही का मतलब मालिक आपने ये देखना है अर्भी जबान के अंदर आपने ये देखना है जब भी कोई अर्दू का जुम्ला जिसमें का और की आ रहा हो आपने ये देखना है का और की वाले जुम्ले वो मुजाफर मुजाफर ही वाले होंगे का और की वाले जुम्ले के अंदर एक मालिक होगा और एक उसकी मल्कियत होगी आपने सबसे पहले मालिक को ढूंड कर उसको लिखना है आप हामिज बुक के अंदर मालिक को ढूंडिये और पहले लिक्कियों इसको क्या लिखेंगे आप लोग मैं आप से कहा है मैं आपके लिखा है हमें इसमें सबसे पहले आप मालिक को ढूंडिये और मालिक का तरजुमा करते हैं पहले हम आपने तरजुमा का मुझे लगा कि आप कह रहे हैं कि अर्भी में तरजुमा करो इसलिए मैंने वह अब हमने क्या किया मैंने आप लोगों से कहाता है कि जितने भी ऐसे जुम्ले आएं उर्दू के अंदर जिसमें का और की आता है कि आप लोग जब का और की देखें जैसे घर का दरवाजा या अल्ला का रसूल रसूल की मस्जिद इस तरह के जितने जुम्ले आए न आप समझ जाएगा इसके अदर एक मालिक है और एक उसकी मल्कियत है कि आपने सबसे पहले करना क्या है सबसे पहले आपने मालिक को ढूंड़ना है कि जो भी सेंटेंस मेरे सामने आ रहा है उसमें मालिक कौन है क्योंकि आप सबसे पहले मालिक को लिखेंगे उसको कुछ भी हो सकता है मालिक मालिक को आपने लिखकर और अर्बी जबान में रूल ये है कि मालिक के नीचे जेर होती है ठीक है मालिक के नीचे जेर होती है मालिक को अर्बी जबान में जेर में रखा है कि तेखो तुम मालिक तो हो लेकिन जेर में रहू ठीक है ना तुम अगर जबर में रौगे ना तो सब के लिए मस्लें घड़े होंगे तो तुम मालिक हो लेकिन जेल में रहो अब आप मुझे एक बाद बताईए हामिद को अल की जरुवत है के नहीं है हामिद खुद प्रॉपर ना उने इसको अल की जरुवत तो नहीं है ना नहीं से तो याद रखिएगा जब भी आपको ऐसा मालिक मिले जिसके शुरू में अल ना लगावा हो तो उसके आखिर में डबल वावल आएंगे थी के ना मैंने आपको क्या बताया दबल वावन का मतलब होता है कि नार्मली हाम में लिकिन कि बिचारा मालिक जरू यह कि मालिक बिचारा बीचारा दिर में होता है तो 이 सके हमके यह हम धिनीड पहले हम जर इसके सौरी हां या रही हामेदिन सब्सक्राइए यह यह पहला रूल यह हो गया अर्भी जबान के अंदर ऐसे जुम्ले के जो के पुजेसर और पुजेशन वाले होते हैं यानि के मुजाफ और मुजाफिले वाले होते हैं हम इनको अपनी जबान ससे कैसे पहचानेंगे हमारी जबान में जो का और की वाले आते हैं जुम्ले यह सारे एक मालिक होता है उसमें और एक मिल्गिएट इसके इंदर तो हम क्या करें गे सबसे पहले उसमें तो हम मालिक को ढोंडें गैं मालिक को हम मजफ़त कि कहते हैं मालख पॉझेसर होता है यानिकी ऑनर होता है हम सबसे पहले उसको लिखकर उसके नीची जीडर डाल देंगे हमारा पहला मैस्टाहल हो गया ठीक है सब्सक्राइब अब आपने मल्कियत के तीन काइदें भाई काइदा नंबर एक यह हैं आपके सामने बुक लिखा हुआ है ना बुक को अरभी में क्या कहते हैं मक्त किताब अब किताब एक सेकंड रोगें जी मैंने लिख दिया किताब सब्सक्राइब तरजुमत तो किताब हो गया बहुत असान है लेकिन जो तीन काइदे हैं काइदा नंबर एक यह है कि मलकियत जो होती है जिसको हम पुदेशन कहते हैं इसके उपर अल हराम है ठीक है मलकियत पे कभी अल नहीं आ सकता आप मुझे इसकी वज़ा बताईए क्योंकि अल लगा देंगे तो फिर वो खास हो जाएगा उसी का ही और किसी का नहीं हो सकता अब फिलाल इसको खास की जरूवत नहीं है जी क्यों क्योंकि सब जो अल्टिमेट मलकियत है वो तो अल्ला पाक की है आपकी बात बहुत करीब है प्लूजर फेरी क्लूस पास इसको सिंक्रोनाईज कर ले आपकी बात बिलकुत सही है आप कर बाता प्लुकुत प्लुक्ट वह यह कि रूख हामित की वरद्मेट की अथिगा बश्यॉत नहीं होगी ना किताब जैना वो मैंने कि मलकियत अपने म विजूः क्या है मुझाफ कारू नंबर वन ये होता है कि मुझाफ पे कभी भी अलनहीं आता होुरू नंबर दो ये है के मुझाफ के आखिर में हमेिशा एक पिश होता है है किताबु हामिद किताबु हामिद अश्राफ तक कलमा पढ़िए अश्हदू अला इलाह इल्लाहु वा अश्हदू अन्न मुहम्मदन अब्दू मुहम्मदू रसूलू लाही यासिर स्पैन आप मुझे एक बाव बताईए यासिर स्पैन अब इसको मुझे तर्जमा करना है मैं कैसे करूँगा माशालला यासिर स्पैन अब्दू जबान के अंदर पहले आता है पुजेशन और उसके बाद आता है पुजेशर तो मल्कियत पहले आएगी मालिक बात में आएगा ना तो आप कहेंगी कॉलमू यासिर स्पैन अब मिसार के दोर पे मैं कहता हूँ अल्लह का रसूल तो मुझे बताईए मालिक कौन है अल्लह का रसूल सर अल्लह सबसे पहरे लिखिए अल्लह को लिखकर अल्लह लिखा आपने और हमने क्या करना है अल्लह के शुरू में अल लगाव है जी तो इसका मतलब है जब शुरू में अल लगा हो तो आकर में एक जिर आती है अगर अल नहीं लगावा होता तो आकर में दो जिर आती है तो हमने क्या किया हमने अल्लह का नाम लिखके जिर लगा दी उसके निचे रसूल को रसूली बोलते हैं तो क्या बनेगा ये बताई iblallahu. चार। अध्यार अज, अभ मुझे हैं अभुछे बताईए, अल्लह की किताब। क expon er malik अजाल्म, अल्लह, मैंने अल्लh का नाव लिखा शूरू में है, क्छोन कि अल्लगव है, इसलिए मैंने जईद्लाई इसलिए मैंदे जहें लगा दी, अब मुझे बताइए किताब को क्या बोलते है अरभी बाइब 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 सब्सक्राइब करें लिए अपने मालिक को अपने मालिक को अपने मालिक को अपने कि वह अपने मालिक की वर्द से वैसी खास है उसको अल की जरूवत है यह नहीं तो आप लोगों को समझ में आया ना अब मैं पहले आप लोगो असानी हो रुख जाएं अब मैं आपसे कि बुक्स शेयर करता हूं और बुक्स शेयर करने में मैं आपको एक चोटी सी एक्साइस करवाता हूँ था कि आपको दोनों सबको अंदादा होगा कि ओगे पहले मुदाफिल ही होता क्या है यह आगया आप लोगो इसलिए नदर आ रही होगी जी यह देखें जरा पढ़िए किताबन किताबन और मुहम्मदन महम्मदन यह दो लफ्ते इन्होंने मिला दिया इसको किताब मुहम्मदन किताब मुहम्मदन यह दो अब आगे पढ़िए ओला मुढमन और हामिदन किताब हामिदroc बार इतुन और अबा सुन क्या बनेगा विद्धाने बइट। अबासेन माशा ला गॉर्फटन और अलीओन क्या बनेगा विद्धा भॉर्फटन माशा अथी कि द्फरुमं और साईद क्या बनेगा दफ्तर साईद अभी ठीक है मिन्दील और यासिर क्या बनेगा माशाला कमी सुन और अमार क्या बनेगा सरीर उन और खालिद उन क्या बनेगा माशाला माशााला अब देखें ये तो वो थे कि जो के नाम थे सारी बाते उनके आखिये बोग्ता है तो देखें वो कैसे होता है पढ़िए मक्तब ल मुदर्रिस यह अब सारे वाले आएंगे। तो या ए टीचर के डास्क टीचर्डस डेस्क टीचर्डस तास्क टीचर्डस डेस्क टेके ना ठीक है इसी तरीके से अब पढ़िए मिफ्ताहुन और अल्बैतु क्या बनेगा अगे बताईए दुकान और अत्ताजिरू क्या बनेगा बताईए इस्म और अल्वलदू क्या बनेगा इस्म और अल्वलदू क्या बनेगा और अल्लाहू क्या बनेगा किताब ल्लाही किताब ल्लाही ठीक है ना जी अच्छा उसके बाद बिंतुन और अत्तबीबू क्या बनेगा और किया बनेगा इसकी प्रैक्टिस करनी है और इंशाला इसका जो लेसे वह हम कर पढ़ें यह यह इसकी वह हो भी है इसके एक साइज भी है और ये इसका पूरा लेसन है इंशाला ये हम पढ़ेंगे मैं आपको दस जम्ले पढ़ाऊंगा बाकी दस जम्ले होमर्क पर दूना ताकि इसके अंदर बड़ी अच्छी प्रैक्टिस है ठीक है यह हमारा कंपाउंड नंबर टू है जिसको हम क कहते हैं समपाउंड पो और इसाफ यह वह जाफा है इसको मुझा तर sequence मैं अकेला ता मैंने मेरे पasına किताब आ lizा-फा हो गया है अब मैं मालिक है अधी दबान में मालिक को जहते हैं मुझाफन एलही और मालिक जाना वह बाद में आ आता है उसकी मल्किएत पहले आती बानलत के नीचे जेर होती है एक भी हो सकती है दो भी हो सकती है ठीक है ना वो मसला नहीं है अगर लगा होगा तो एक होगी अल नहीं लगा होगा तो दो होगी वो तो कोई टेंशन नहीं है इसी तरीके से जो मल्कियत है उसके में आपको दो रूल पढ़ाएं नमबर एक के मल्कियत कभी भी नहीं होता मल्कियत पर अलहराम है समझने और नमबर दो मल्कियत के एंड में एक पेश होता है चीक है कि किताब आप चाहें तो इनके रूल्स को लिख लीजिए एक पेश पर आपको याद रहें इसले रवर नमबर टू हमारा कंपाउंड नमबर बनता जार प्लस मजरूर हमारा कंपाउंड नमबर टू है मुझाफन प्लस मुझाफन इलई ही चीक है और इसकी प्रक्टिस आपने कर नहीं हैं सामने आपके पूरी एक्साइज है इस एक्साइज को करिए का इंशालला पक्के हो जाएंगे चीक है अचाहाँ अचाहाँ आप अगली क्लास जो आने वाली है एक नट बात चीक है तो इसको हम कल और जादा कर्टिन्यू पढ़ेंगे तो और अच्छी हो जाएगा हुआ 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 है